नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ABR coaching centre में। दोस्तों, मौलिक भूगोल के पहले दो पार्ट आ चुके हैं, तीसरा पार्ट है मौलिक भूगोल का। तो देखिए, आज का हमारा फर्स्ट है दो सौ बयालीस क्वेश्चन, चैल हिल स्टेशन जो है कहाँ पर स्थित है? तो चैल हिल स्टेशन जो है हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कौन सा हिल स्टेशन हिमाचल प्रदेश राज्य में धौलाधार रेंज में स्थित है? तो डलहौजी जो हिल स्टेशन है वो हिमाचल प्रदेश में जो है धौलाधार रेंज में स्थित है। गारो खासी पहाड़ियाँ भारत के किस राज्य में स्थित हैं? तो मेघालय में स्थित हैं। हिल स्टेशन कौन सा है जो सतपुड़ा की रानी के नाम से जाना जाता है? तो पंचमढ़ी जो है हिल स्टेशन है जो सतपुड़ा रानी की, सतपुड़ा की रानी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, पूर्वी घाट की औसत ऊंचाई मीटर में क्या है? तो 600 से 610 मीटर ऊंचा है क्या पूर्वी घाट। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का स्थित हिल स्टेशन पचमढ़ी किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? तो किस में है? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी में स्थित है। कौन सा? पचमढ़ी। पूर्वी घाट में दक्षिण पूर्व में कौन सी पहाड़ियाँ स्थित है? पूर्वी घाट के दक्षिण पूर्व में कौन सी पहाड़ियाँ स्थित हैं? तो सेवराई पहाड़ियाँ यानी कि सेवरायन पहाड़ियाँ मौजूद हैं, स्थित हैं। नेक्स्ट है, सेवराई पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? तो सेवराई पहाड़ियाँ जो है तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे दक्षिणी भाग में कौन सी पहाड़ियाँ स्थित हैं? तो कार्डमम यानी कि इलायची पहाड़ियाँ स्थित हैं कहाँ पे? भारत के दक्षिणी भाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए हमारा है, मैकाल श्रेणी किस राज्य में स्थित है? तो मैकाल श्रेणी छत्तीसगढ़ में स्थित है। अयोध्या की पहाड़ियाँ कहाँ पर स्थित हैं? तो अयोध्या की पहाड़ियाँ जो हैं पश्चिम बंगाल में स्थित हैं। दक्कन के पठार के पूर्व में, उत्तर पूर्व में, सॉरी, दक्कन के पठार के उत्तर पूर्व में कौन सा पठार है? तो छोटा नागपुर पठार है दक्कन के पठार के उत्तर पूर्व में। नेक्स्ट है, सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। तो धूपगढ़ की चोटी है जो है सबसे ऊंची चोटी है सतपुड़ा श्रेणी की। भारत में किसका निर्माण ज्वालामुखी विस्फोट के परिणाम स्वरूप हुआ था? तो दक्कन के पठार का जो है निर्माण ज्वालामुखी के विस्फोट के कारण हुआ है। नेक्स्ट है, जो सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है तो धूपगढ़ सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट है, प्रायद्वीपीय नदियों के पूर्व की ओर बहने का मुख्य कारण क्या है? तो पूर्वी घाट की ऊंचाई पश्चिमी घाट से कम है। नेक्स्ट है, भारत का प्रायद्वीपीय पठार किस भूभाग का भाग है? तो गोंडवाना भूमि का भाग है प्रायद्वीपीय पठार। नेक्स्ट है, गिरनार की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? तो गिरनार की पहाड़ियाँ स्थित हैं गुजरात में। गुरु शिखर क्या है? तो अरावली की सबसे ऊंची चोटी है। क्या है? गुरु शिखर। किसकी सबसे ऊंची चोटी है? अरावली की सबसे ऊंची चोटी है। भारतीय प्रायद्वीपीय हिस्से में स्थित मध्यम उच्च भूमि का निर्माण किस प्रकार की चट्टानों से हुआ है? तो आग्नेय और कायांतरित चट्टानों से हुआ है। किसका निर्माण? प्रायद्वीपीय हिस्से में स्थित मध्य उच्च भूमि का निर्माण। नेक्स्ट है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है? तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है कहाँ पे? कर्नाटक में। वह पठार जिसमें पूर्व और पश्चिम दोनों तरफ बहने वाला अपवाह तंत्र मौजूद है। तो मालवा जो पठार है उसमें पूर्व और पश्चिम दोनों तरफ बहने का अपवाह तंत्र मौजूद है। नेक्स्ट बात करते हैं, अरावली और विंध्य पर्वतमाला के बीच कौन सा पठार स्थित है? तो अरावली और विंध्य पर्वतमाला के बीच में जो है मालवा पठार मौजूद है, स्थित है। गारो पहाड़ियाँ किस राज्य में है? तो मेघालय में है। नियमगिरी पहाड़ी जो है किसके कालाहांडी जिले में स्थित है? तो किसके कालाहांडी जिले में स्थित है? ओडिशा के कालाहांडी में जिले में स्थित है क्या? नियमगिरी पहाड़ी। नेक्स्ट है, क्या है जो मेघालय पठार का हिस्सा नहीं है? तो पलामू हिल्स जो हैं मेघालय पठार का हिस्सा नहीं है। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो पारसनाथ की चोटी जो है सबसे ऊंची चोटी है किसकी? छोटा नागपुर पठार की। बात करते हैं डाफला पहाड़ियाँ मुख्यतः किस राज्य में फैली हुई है? तो अरुणाचल प्रदेश में फैली हुई हैं डाफला पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है, मिसमी पहाड़ियाँ मुख्य रूप से भारत के किस राज्य में फैली हैं? तो मिसमी पहाड़ियाँ अरुणाचल में फैली हुई हैं। संरचना और उत्पत्ति के आधार पर मेघालय के उच्च भूमि का हिस्सा जो किसका हिस्सा है? तो प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है क्या? संरचना और उत्पत्ति के आधार पर मेघालय की उच्च भूमि। नेक्स्ट है, गुरु शिखर चोटी जो है किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में स्थित है गुरु शिखर चोटी। ठीक है, नेक्स्ट है, दक्कन के पठार में उगने वाला एक विशेष उष्णकटिबंधीय पर्णपाती पौधा कौन सा है? तो चंदन है, जो सोने से भी महंगी लकड़ियां होती हैं चंदन की, तो कहाँ पे है ये? दक्कन के पठार में उगने वाला एक उष्णकटिबंधीय पर्णपाती पौधा है। नेक्स्ट है, कलूमार शिखर यानी कि चोटी जो है किस श्रेणी का उच्चतम बिंदु है? तो विंध्य श्रेणी का उच्चतम बिंदु है कलूमार शिखर। नेक्स्ट है, उत्तर और दक्षिण भारत को विभाजित करने वाली पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो विंध्य है। महेंद्रगिरी चोटी कहाँ स्थित है? तो ओडिशा के पूर्वी घाट में स्थित है क्या? महेंद्रगिरी चोटी। नेक्स्ट है, रायसीना की पहाड़ी कहाँ है? तो जहाँ राष्ट्रपति।
जो राष्ट्रपति भवन स्थित है वहाँ पर रायसीना की पहाड़ी है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति भवन रायसीना की पहाड़ियों के ऊपर बना हुआ है, इसलिए राष्ट्रपति भवन सबसे ऊंचे पर स्थित है। नेक्स्ट बात करते हैं कौन सी नदी भंस घाटी में स्थित है? तो ताप्ती नदी भंस घाटी में स्थित है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ डाकघर किस झील पर स्थित है? तो डल झील पर स्थित है। क्या है? विश्व का एकमात्र तैरता हुआ डाकघर। नेक्स्ट बात करते हैं, दीव किस राज्य से जुड़ा हुआ द्वीप है? तो दीव है जो वो गुजरात राज्य से जुड़ा हुआ एक द्वीप है। विल्लर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। किसका नाम बदलकर? विल्लर द्वीप का नाम बदलकर। न्यू मूर द्वीप कहाँ स्थित है? तो न्यू मूर जो है द्वीप वो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। दोस्तों आशा करते हैं आपको क्लास अच्छी लग रही होगी। अगर क्लास आपको अच्छी लग रही है, आपके आ, काम आने वाला क्वेश्चन है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए बैरन द्वीप किस देश में स्थित है? तो बैरन द्वीप है भारत में स्थित है। नेक्स्ट है किन सॉरी किन निम्नलिखित में से कौन एक द्वीप पश्चिम तट पर स्थित है? तो ऑप्शन है इसमें श्रीहरिकोटा, परिकुड, एलिफेंटा और पंबम। तो कौन सा है? एलिफेंटा एक द्वीप पश्चिमी तट पर स्थित है। नेक्स्ट है हमारा मुंबई के तट से दूर स्थित एलिफेंटा द्वीप जो अपनी गुफाओं के लिए प्रसिद्ध है, किस नाम से जाना जाता है? तो घारपुरी के नाम से जाना जाता है। सालसेट द्वीप भारत के किस राज्य में स्थित है? तो सालसेट द्वीप है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, श्रीहरिकोटा द्वीप बंगाल की खाड़ी से किस झील को अलग करता है? तो पुलिकट झील को अलग करता है। किससे? बंगाल की खाड़ी से कौन अलग करता है? श्रीहरिकोटा द्वीप। नेक्स्ट बात करते हैं, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सैंडल पीक जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है। माउंट डियावोलो कहाँ पर स्थित है? तो किसमें है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है। क्या? Mount Diavolo. नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ और मिशन ब्लू, यानी कि एक संस्था जो समुद्री परिस्थितियां सुरक्षा हेतु कार्य कर रही है, उसके द्वारा अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप समूह को किसके रूप में नामित किया गया? तो हॉटस्पॉट के रूप में नामित किया गया है। किसको? जो है अंडमान निकोबार द्वीप और लक्षद्वीप को। नेक्स्ट है लक्षद्वीप किस में स्थित है? तो अरब सागर में स्थित है क्या? लक्षद्वीप। नेक्स्ट है भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रेट निकोबार द्वीप जो है भारत का सबसे बड़ा द्वीप है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झीलों में से एक कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? तो देखिए क्वेश्चन हमारे यहाँ पे दो बन जाते हैं कि भारत की सबसे बड़ी सॉरी हाँ सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो कोलेरू झील है। और किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। दो क्वेश्चन आपके यहाँ बन जाते हैं। ओडिशा में सबसे बड़ी बैक वाटर लैगून झील जो है कहाँ पर है? तो चिल्का झील है, ओडिशा में है। क्या है? सबसे बड़ी बैक वाटर लैगून झील है। कौन सी झील है? चिल्का झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का किस राज्य में स्थित है? तो ओडिशा में है। यहाँ भी आपके दो क्वेश्चन बन जाते हैं। भारत की सबसे खारे पानी की झील कौन सी है? तो चिल्का झील है। कहाँ पे है? ओडिशा में है। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील है। भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील सांभर किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में है। यहाँ भी आपके दो तीन क्वेश्चन बन जाएंगे। क्या है कि अंतर्देशीय खारे पानी की झील कौन सी है? तो सांभर झील है। कहाँ पे है? राजस्थान में है। विश्व की सबसे बड़ी जो है अंतर्देशीय खारे पानी की झील कौन सी है? सॉरी कहाँ पे है? तो भारत में है। तीन क्वेश्चन आपके यहाँ बन जाते हैं। पचपदरा झील किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में स्थित है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील वुल्लर झील किस राज्य में है? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट है साधु बेट द्वीप जो है किस भारतीय राज्य का एक हिस्सा है? तो गुजरात का हिस्सा क्या है? साधु बेट द्वीप। नेक्स्ट है गुजरात में स्थित कौन सी झील मौर्यों के शासनकाल में निर्मित एक कृत्रिम जलाशय था? तो सुदर्शन झील जो है मौर्यों के शासनकाल में निर्मित एक कृत्रिम जलाशय था। लोकटक एक क्या है? तो लोकटक जो है एक झील है। नेक्स्ट बात करते हैं किस झील का निर्माण उल्कापिंड के पृथ्वी से टकराने के कारण हुआ था? तो लोनार झील है जो, उसका निर्माण हुआ था उल्कापिंड का पृथ्वी से टकराने से। नेक्स्ट है भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? तो गोविंद वल्लभ पंत झील जो है, सॉरी सागर, हाँ तो वो क्या है? भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है कौन सी? गोविंद बल्लभ पंत सागर। नेक्स्ट है एशिया की दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो एशिया की दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील है राजस्थान में डेबर झील यानी कि जयसमंद झील। नेक्स्ट हम बात करते हैं सूरजकुंड झील जो है किस राज्य में स्थित है? तो हरियाणा राज्य में फरीदाबाद में स्थित है। कौन सी? सूरजकुंड। नेक्स्ट है समस्थकोटा झील किस राज्य में स्थित है? तो केरल में स्थित है।
वेम्बनाड झील जो भारत की सबसे बड़ी और लंबी झील है किस राज्य में है? तो ये क्या कहाँ पे है? केरल में है। अष्टमुडी झील किस राज्य में स्थित है? तो केरल में स्थित है। नौ डिग्री चैनल किससे संबंधित है? नौ डिग्री चैनल लक्षद्वीप से संबंधित है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति किससे हुई थी? तो कोरल से हुई थी लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति। चैनल कौन सा है जो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है? तो 10 डिग्री चैनल जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है कितने द्वीपों का एक समूह है? तो पाँच सौ बहत्तर द्वीपों का एक समूह है क्या? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। कौन सा भारतीय द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है? तो जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है वो भारत का जो है द्वीप है और बंगाल की खाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में भारतीय मुख्य भूमि के कहाँ स्थित है? तो दक्षिण पूर्व में स्थित है। नेक्स्ट है चुंबी घाटी किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम में स्थित है। उम्मीद कर रहे हैं आपको क्लास अच्छे से समझ में आ रही होगी। तो देखिए उत्खात भूमि यानी कि बडलैंड जो है स्थलाकृति किस घाटी की विशेषता है? तो चंबल घाटी की विशेषता है। पश्चिमी घाट में प्रमुख दर्रा कौन सा है? तो पाला घाट है। पाला घाट किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो पाला घाट जो है केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है। कौन सा दर्रा उत्तर में नीलगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच में स्थित है? तो पालाघाट दर्रा जो है नील उत्तर में नीलगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच में स्थित है। सतलुज घाटी जो कि हिमाचल प्रदेश में कौन सा दर्रा स्थित है? तो शिपकी ला दर्रा स्थित है। कहाँ पे? सतलुज घाटी में। कहाँ पे है ये? हिमाचल प्रदेश में है। कौन सा दर्रा है? शिपकी ला दर्रा है। नेक्स्ट है सतलुज नदी किस दर्रे से भारत में प्रवेश करती है? तो किस दर्रे से प्रवेश करती है? शिपकी ला दर्रा से प्रवेश करती है भारत में सतलुज नदी। नेक्स्ट बात करते हैं नथुला दर्रा एक ऐसा स्थान जहां भारत चीन सीमा व्यापार चौवालीस वर्षों बाद फिर से शुरू हुआ, भारतीय सीमा पर कहाँ स्थित है? तो कहाँ पे स्थित है? सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश में कौन सा दर्रा स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में लेपचा ला दर्रा स्थित है। पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय क्षेत्र में स्थित है? तो अरावली क्षेत्र में स्थित है।
नेक्स्ट बात करते हैं हम बुर्जिल दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो बुर्जिल दर्रा जो है जम्मू कश्मीर में स्थित है। जोजिला दर्रा किन दो स्थानों को जोड़ता है? तो जोजिला दर्रा श्रीनगर और लेह को आपस में जोड़ता है। राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए लेह को कश्मीर घाटी से किस दर्रे के माध्यम से जोड़ता है? तो जोजिला दर्रा से के माध्यम से जोड़ता है किसको? राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए को लेह को जो है कश्मीर घाटी से। जोजिला दर्रा जो है किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? तो जांस्कर रेंज में स्थित है। नेक्स्ट है, वह एक तरफ श्रीनगर और दूसरी तरफ कारगिल और लेह के बीच एक महत्वपूर्ण सड़क संपर्क मार्ग कौन सा है? तो जोजिला जो है यह एक तरफ से श्रीनगर, दूसरी तरफ से कारगिल और लेह के बीच में एक महत्वपूर्ण क्या है, सड़क संपर्क मार्ग है, आपस में जोड़ता है। नेक्स्ट है, कौन सा दर्रा जम्मू को कश्मीर घाटी से जोड़ने वाले प्रवेश द्वार के रूप में जाना जाता है? तो बनिहाल पीर पंजाल श्रेणी का दर्रा जो बनिहाल दर्रा है वो जम्मू को कश्मीर घाटी से जोड़ने वाले प्रवेश द्वार के रूप में क्या है, जाना जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा दर्रा तवांग और ल्हासा को जोड़ता है? तो कौन सा दर्रा है जो तवांग और ल्हासा को जोड़ता है? तो बम ला दर्रा जो तवांग और ल्हासा को जोड़ता है। भारत और चीन के मध्य में स्थित क्या कौन सी एक पहाड़ी दर्रा है? तो काराकोरम दर्रा जो है एक पहाड़ी दर्रा जो भारत और चीन के मध्य में बीच में स्थित है। उत्तराखंड में किस दर्रे से होकर तीर्थ यात्राएं कैलाश मानसरोवर पर यात्रा पर जाते हैं? तो लिपुलेख दर्रा से होकर जो है तीर्थयात्री कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाते हैं उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारापानी झील के नाम से मशहूर उमियाम झील किस राज्य में स्थित है? तो मेघालय में स्थित है। नीलगिरी पहाड़ियाँ के दक्षिण छोर पर स्थित दर्रे को क्या कहा जाता है? तो पलक्कड़ गैप कहा जाता है। किसको? नीलगिरी पहाड़ियों के दक्षिणी छोर पर स्थित एक दर्रा है, उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है पलक्कड़ गैप। नेक्स्ट है, गंगोत्री में सॉरी गंगोत्री के उत्तर में स्थित कौन सा दर्रा उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है? तो मुलिंग ला दर्रा जो है गंगोत्री के उत्तर में स्थित है और उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है। हिमाचल प्रदेश में स्थित जो है एक प्रसिद्ध पर्यटन आकर्षण है, तो कौन सा है? रोहतांग दर्रा है। नेक्स्ट बात करते हैं, दिसंबर 2019 में हिमाचल प्रदेश में रोहतांग मार्ग का नाम बदलकर क्या रख दिया गया था? तो अटल सुरंग रखा गया था। कब? 2019 में। कौन सा दर्रा पीर पंजाल रेंज से होकर गुजरता है और मनाली को लेह से सड़क मार्ग द्वारा जोड़ता है? तो रोहतांग दर्रा जो है वो पीर पंजाल श्रेणी से होकर गुजरता है मनाली और लेह की जो सड़क है उसको जोड़ता है, सड़क से जोड़ता है किसको? मनाली और लेह को। नेक्स्ट है यांगयाप दर्रा किस भारतीय राज्य को तिब्बत से जोड़ता है? तो यांगयाप दर्रा जो है अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट है बोडमिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। क्या है? बोमडिला दर्रा। नेक्स्ट बात करते हैं इसमें हम तीन सौ तैंतालीस क्वेश्चन नंबर है, आ, कौन सा चैनल भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से अलग करता है? तो पंबन चैनल जो है वो भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से अलग करता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, थार मरुस्थल को जो है किसके नाम से भी जाना जाता है? तो ग्रेट इंडियन डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है। किसको? थार मरुस्थल को। ग्रेट इंडियन डेजर्ट का विस्तार जो है किस राज्य तक नहीं है? तो उत्तर प्रदेश तक इसका विस्तार नहीं है। किसका? ग्रेट इंडियन डेजर्ट का। नेक्स्ट है पश्चिमी राजस्थान में रेत के टीलों का निर्माण के लिए कौन सी प्रक्रिया जिम्मेदार है? तो पवन निक्षेपण जो है जिम्मेदार है पश्चिमी राजस्थान में रेत के टीलों का निर्माण में। नेक्स्ट है थार मरुस्थल जिसे ग्रेट इंडियन डेजर्ट के रूप में जाना जाता है किन पहाड़ियों के पश्चिम किनारे पर स्थित है? तो अरावली के पहाड़ियां हैं जो उनके पश्चिम किनारे पर स्थित है। क्या है? थार मरुस्थल। इसका दूसरा नाम क्या है? Great Indian desert. नेक्स्ट है भारत में मशरूम आकार की चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं? तो यानी कि मशरूम का आकार होता है जो उस प्रकार की चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं? थार रेगिस्तान में पाई जाते हैं। नेक्स्ट है बृहद हिमालय में स्थित एक ठंडा रेगिस्तान है, तो कौन सा है? लद्दाख है। सहारा रेगिस्तान से भूमध्य सागरीय क्षेत्र की ओर चलने वाली गर्म धूल वाली हवाएं किस नाम से जानी जाती हैं? तो सिरोको के नाम से जानी जाती हैं। सहारा रेगिस्तान से भूमध्य सागरीय क्षेत्र की ओर चलने वाली गर्म जो है धूल और मिट्टी वाली हवाएं। नेक्स्ट है भारत के किस राज्य में सबसे बड़ी और सबसे लंबी तटरेखा है? तो गुजरात की है। नेक्स्ट है कच्छ के रण किस राज्य में स्थित एक दलदली क्षेत्र है? तो कच्छ का रण एक दलदली क्षेत्र है गुजरात में। मांडवी समुद्र तट किस में स्थित है? तो गुजरात में स्थित है। काठियावाड़ प्रायद्वीप भारत के किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में स्थित है। कौन सा राज्य अपने खूबसूरत समुद्री तटों के लिए प्रसिद्ध है? तो गोवा जो प्रसिद्ध है। निम्नलिखित में से कौन सा समुद्र तट गोवा में स्थित है? तो देखिए ऑप्शन है इसमें पालोलेम, वर्कला, मरीना और कुडले। तो इसमें कौन सा जो गोवा में स्थित है? तो कौन सा है? पालोलेम है जो गोवा में स्थित है। नेक्स्ट बात करते हैं कलंगुट जो है बीच किस राज्य में स्थित है? समुद्र तट है तो गोवा में है। कौन सा? कलंगुट। नेक्स्ट है उस जल संधि का नाम बताइए जो भारत और उसके पड़ोसी श्रीलंका को अलग करता है। तो पाक जल संधि है जो भारत को उसके पड़ोसी देश है श्रीलंका को अलग करता है। नेक्स्ट है पाक जल संधि किनके मध्य स्थित है? तो बंगाल की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी के बीच में स्थित है। क्या है? पाक जल संधि। नेक्स्ट बात करते हैं पाक जल संधि के सबसे नज़दीकी कौन सा जल निकाय है? तो मन्नार की खाड़ी है। मन्नार की खाड़ी भारत को किस पड़ोसी देश से अलग करती है? तो श्रीलंका को अलग करती है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप भारत के किस राज्य में स्थित है? तो असम में स्थित है। दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि क्या कहलाती है? तो दोआब कहलाती है। कौन सी? दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि क्या कहलाती है? दोआब कहलाती है। नेक्स्ट है डंकन जल संधि किसके मध्य स्थित है? तो दक्षिण और छोटा अंडमान के बीच में स्थित है। कौन सी संधि? डक्कन जल संधि। पश्चिमी तट के उत्तरी भाग को किस नाम से जाना जाता है? तो कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। भारत का सबसे लंबा समुद्री तट कौन सा? तो मरीना बीच है। भारत की प्रादेशिक जल सीमा जिसे आधार रेखा से नापा जाता है, समुद्र तट से कितने समुद्री मील की दूरी तक है? तो जो है बारह समुद्री मील तक की दूरी पर है। कौन सी? प्रादेशिक जल सीमा। नेक्स्ट है अंडमान द्वीप समूह के सबसे नज़दीक कौन सा देश है? तो म्यांमार स्थित है। कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट का हिस्सा नहीं है? तो तूतीकोरिन जो है भारत के पश्चिमी तट का हिस्सा नहीं है। कोरोमंडल तट के किनारे पर स्थित है। तो क्या है? तूतीकोरिन जो है कोरोमंडल तट के किनारे पर स्थित है। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय पथ को क्या कहा जाता है? तो कोरोमंडल कहा जाता है। नेक्स्ट है कोरोमंडल का मैदान भारत के किस दिशा में स्थित है? तो दक्षिण दिशा में स्थित है भारत के। केरल का एक तटीय जिला कौन सा है? तो कोवलम है। कौन सा है? कोवलम है केरल का एक तटीय जिला। केरल से संबंधित तट को किसके रूप में जाना जाता है? तो मालाबार तट के रूप में जाना जाता है। वर्कला, चौवारा, चक्कड़ और नाटिका भारत के किस समुद्र तट पर स्थित है, राज्य में स्थित है? तो केरल में है। भारत के केरल राज्य के समुद्री तट पर स्थित है।
नेक्स्ट बात करते हैं, भारत में मछली पकड़ने का महत्वपूर्ण बंदरगाह कौन सा है? तो कोचिन यानी कि कोची बंदरगाह भारत में मछली पकड़ने का महत्वपूर्ण बंदरगाह है। नेक्स्ट बात करते हैं, डिएगो गार्सिया जो है किस महासागर में एक द्वीप है? तो हिंद महासागर में एक द्वीप है, कौन सा? Diego Garcia. नेक्स्ट बात करते हैं, भारत में किस जगह पर स्थित प्रवाल द्वीपों के आकार घोड़ों की नाल की आकृति की तरह है? तो लक्षद्वीप जो है प्रवाल द्वीपों का आकार क्या है? घोड़ों की नाल के आकार के तरह है। नेक्स्ट है, हिंद महासागर की कौन सी खाई स्थित है? तो हिंद महासागर में सुंडा ड्रेच स्थित है। नेक्स्ट बात करते हैं 380 क्वेश्चन, मैदानों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए, सामान्यतः मैदान बहुत उपजाऊ होते हैं, पहला। दूसरा है, कुछ मैदान नदियों के निक्षेपों से बनते हैं। तीसरा है, मैदान समतल भूमि के बड़े भाग होते हैं। और चौथा है, गंगा के मैदान भारत के सबसे कम आबादी वाले क्षेत्र हैं। तो इसमें हमारा चौथा है जो सही है, कौन सा? गंगा के मैदान जो हैं भारत के सबसे कम आबादी वाले क्षेत्र हैं। नेक्स्ट है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी सैंडल पीक कहाँ स्थित है? तो उत्तरी अंडमान में स्थित है। नेक्स्ट है, लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो लक्षद्वीप में 36 द्वीप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने प्रवाल भित्तियों के संरक्षण के लिए जो है किसको मरीन पार्क घोषित किया है? तो कच्छ की खाड़ी को मरीन पार्क घोषित किया है। किसके लिए? प्रवाल भित्तियों के संरक्षण के लिए। नेक्स्ट है, पूर्वी घाट की संरचना किन चट्टानों से हुई है? तो पूर्वी घाट की संरचना जो है चार्नोकाइट्स, ग्रेनाइट, गनीस, कायांतरित चट्टानें, खोंडालाइट्स, मेटामॉर्फिक गनीस से जो है पूर्वी घाट की जो चट्टानें उनकी संरचना हुई है। नेक्स्ट बात करते हैं, पहाड़ों की निरंतर श्रृंखला जो भारत के समुद्र तट को समांतर और असमान रूप से कम या ज़्यादा उठी हुई है, तो कहाँ पे है? पश्चिमी घाट है। नेक्स्ट है, माधव गाडगिल पैनल किसके पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है? तो पश्चिमी घाट के पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है माधव गाडगिल पैनल। नेक्स्ट है, विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्र तट किस शहर में स्थित है? तो चेन्नई में स्थित है। कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है? तो दमन से गोवा तक फैला हुआ है कोंकण तट। तटीय क्षेत्रों के समीप रात के समय में जो है किसके कारण स्थल का तापमान कम हो जाता है? तो स्थलीय समीर के कारण जो है स्थल का जो है तापमान कम हो जाता है। दिन के समय तटीय क्षेत्रों के पास के भूमि का तापमान किसके कारण कम हो जाता है? तो समुद्री समीर के कारण जो है कम हो जाता है। उत्तरी मैदान का सर्वाधिक उपजाऊ क्षेत्र कौन सा है? तो खादर है। जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अडॉप्ट ए हेरिटेज, अपनी धरोहर अपनी पहचान किस मंत्रालय की पहल है? तो पर्यटन मंत्रालय की पहल है। कौन सी? अपनी धरोहर अपनी पहचान। नेक्स्ट बात करते हैं, किस भारतीय राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश की तटरेखा सबसे छोटी है? तो जो पुडुचेरी है यानी कि पांडुचेरी है, उसकी सीमा जो है सबसे छोटी तटरेखा है। नेक्स्ट है, तमिलनाडु का एक तटीय जिला कौन सा? तो कन्याकुमारी है। उत्तरी भारत के मैदानों की दलदली पट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो तराई के नाम से जाना जाता है। और इसी के साथ आज की क्लास में हमारा इतना ही, लेकिन जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी का बटन भी ज़रूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के में और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, खुशहाल रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।